नमस्कार मैं पूजा आल्ट निउस से आठ अक्टोबर को एक स्कूल के अध्यापक बंधु प्रकाशपाल उनकी गर्वती पत्नी और उनकी आठ वर्शिय बेटे की बेरहमी से मुर्शीदाबाद में हत्या की गई थी 15 अक्टोबर को पश्चिम बंगाल पुलीस ने उत्पल बहरा नाम की एक व्यक्ति को हत्या के आरोप में गिरफतार किया पुलिस का कहना था कि बहरा ने व्यक्तिकत पैसों की विवात की वज़से इस परिवार की हत्या की पर जब तक पुलिस की इस घटना में जाच चल रही थी बड़ी संख्या में गलत अफ्वाहों से इस हत्याकान को एक राजनेतिक और साम्प्रदायक रंग देने की कोशिश की गई प्रारम में बांगला न्यूज रिपोर्ट्स के मुर्टाबिक पुलिस को पहले से ही शक था कि हत्या के पीछे किसी परिवार के जाने पैचाने वैक्तिका हाथ है पर घटना के लगभग दो दिन बाद भारते जन्ता पार्टी ने ये दावा किया कि मृत बंधु प्रकाशपाल एक RSSS कारे करता थे बीजेपी सांसद गौतम गंभीर, बाबुल सुफ्रियो, पार्टी के बश्चिम बंगाल के अध्यक्ष दिलिप खोश और बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा उन भाजपा लीडर्स में से थे जिन्होंने ये दावा किया इसके बाद सोशल मीडिया में बड़ी संख्या में बीजेपी के समर्थकों ने इस घटना को ना केवल एक राजनेतिक पर एक सांप्रदाइक रंग देने की भी कोशिश की कई लोग जैसे की फरजी न्यूज वेबसाइट पोसकार्ड न्यूज के फाउंडर महेश विक्रम हेगडे ने ये कहा कि हत्या के पीछे एक मुसल्मान का हाथ है मधुकीश्वर ने ये कहा कि हत्या एक ऐसे इलाके में घटी है जो एक मुसलिम बहुसंख्यक इलाका है पर बीजेपी और सोशल मीडिया के और सत्यापित दावो को पढ़ावा दिया मीडिया ने प्रारहमबिक रिपोर्ट्स में RSS एंगल अनुपस्तित था पर बीजेपी के ये दावा करने के बाद कई मीडिया संगनों ने बंधुपकाश पाल को RSS कारेकरता बताया जैसे कि ANI, India Today, Hindustan Times, नई दुनिया, प्रभात कबर और कई ऐसे प्रतिष्ठित मीडिया और्गिनाईजेशन्स पर और भी हैरान करने वाली बात ये है कि कैसे कई प्रतिष्ठित पत्रकारों ने इस घटना पर नफरत पूर्ण बयान जारी किये इंडिया टीवी के शुशान सिनहा ने कहा कि कई लोगों को इस घटना पर अफसोस नहीं हो रहा होगा क्योंकि उन्हें एक बच्चे की नहीं पर एक संगी की लाश दिख रही होगी ABP News के विकास भादोरिया ने तो घटना को किरनासपत अपरात कहा यानि की हेट क्राइम पुलिस के बयान के बाद कि बंदुप्रकाश पाल किसी भी राजनेतिक संस्था से नहीं जुड़े हुए थे स्वराजय के आरजगनातिन ने पुलिस की जाँच पर आशंका जताई पर ध्यान देने वाली बात ये है कि ये पुलिस का ही नहीं पर मृत के परिवार वालों का भी बयान था एक पूरे परिवार की बेरहनी से हत्या की जाती है और सोशल मीडिया में लिबरल्स को टागेट किया जाता है कई लोग जिन में केंद्र मंत्री रवीशंकर प्रसाद भी शामिल थे उन्होंने कहा कि आशा है कि लिबरल्स इस घटना की निंदा करेंगे लेकिन पुलिस ने अपनी परताल में क्या पाया पहला ये कि घटना में कोई भी राजनेते क्या साम्परदाइक रंग नहीं था हत्या के आरोप ने पुलिस ने उत्पल बहरा नाम की एक व्यक्ति को गिरफतार किया पुलिस का ये कहना था कि बंधु प्रकाश पाल एक अवैद निवेद योजना चला रहे थे जिसके तहट उत्पल बहरा ने उनको पैसे दिये थे पैसे व्यापस नाम मिलने पर बहरा ने बंधु प्रकाश पाल और उनके पूरे परिवार की हत्या कर दी पुलिस का ये भी कहना था कि बहरा ने अपना जुन कुबूल किया पुलिस के बयान और मृत की परिवार जनक के बयानों के बाद भी इस घटना पर अफ़ाय फैलाई जा रही है जहां पर स्वराज्य अमर उजाला अभी में बंदुप्रकाश पाल को एक RSS कारेकरता बता रहे है वही पर एक ट्विटर यूजर कौरफ प्रधान ये भड़काओ दावा कर रहे है कि बंदुप्रकाश की हत्या इसलिए की गई क्योंकि वे एक मस्जिद के निर्माण का विरोत कर रहे थे जब भी आपके सामने ऐसी भावो करने वाले कोई भी खबरे आएं तो उन पर पहले थोड़ा गहन सोच करे इससे फरजी राजमेतिक, सांप्रदायक और भड़काओ दावो को फैलने से आप रोख सकते हैं किसी भी खबर पर सचाई जानने के लिए आप औल्ट न्यू से जुड़े रहे आप हमारा मुबाइल आप्लिकेशन गूगल प्ले से डाउन्डोड कर सकते हैं कर दोल आयो पन्यूदा है